हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SMART LEARNING STEPS और मैं हूं Aasha Sharma। और आज मैं आप सबको इस वीडियो के अंदर हमारे आगे के बचे हुए कुछ बॉडी internal organs मैं आपको बताने वाली हूँ। इससे पहले हमने 3 बॉडी internal organs डिस्कस किए थे इस वीडियो के part-1 में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डोंट वरी, उस वीडियो का लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस लिंक को चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो 3 तो हमने डिस्कस किए थे इसके part-1 में, आज हम करने वाले हैं आगे के 3। कौन से वो 3 हैं? और इस वीडियो में आपको सेम फर्स्ट वीडियो की तरह आपको बॉडी internal organs और उसके फंक्शन दोनों का ही पता चलेगा कि कोई भी बॉडी organs क्या फंक्शन करता है। तो चलिए let's start with this video. तो देखिए हमारा आता है नंबर 4, क्योंकि इससे मैंने आपको बताया था कि हमने ऑलरेडी 3 नंबर तक डिस्कस कर चुके हैं। 4 पे है, अब ये स्टेटमेंट है और बताएंगे कि ये कौन सा organs हो सकता है। It is the largest organ in our body, यानी कि हमें पता चल रहा है कि ये जो यहाँ पे हम जिस इंटरनल ऑर्गन की डिस्कस कर रहे हैं कि वो अदर organs के मुकाबले हमारी बॉडी में सबसे लार्ज होता है, यानी कि वो साइज में बहुत बड़ा होता है। It helps in digestion of food, और उसका काम क्या होता है, अगर हम बात करें फंक्शन ऑफ दैट organs, तो उसका काम होता है जो भी हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करना। तो कौन सा ऑर्गन होगा वो, चलिए मैं बताती हूँ। वो हमारा होगा, सच में मुझे बताना है या आप खुद गेस करने वाले हैं। फिर से एक बार देखिए, it is the largest organ in our body, थोड़ा सा वो हिंट दे रहा है ना। And it helps in digestion of food, हमारी बॉडी में सबसे बड़ा भी है और वो क्या काम कर रहा है, जो भी हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने का काम। लीवर, लीवर internal organs होता है और ये अदर organs के मुकाबले सबसे बड़ा होता है साइज में, और इसका फंक्शन होता है कि हम जो भी खाते हैं, हम जो भी खा रहे हैं वो हमारे शरीर में जा तो रहा है, हमारे पेट में जाता तो है, लेकिन उसको वो डाइजेस्ट होता है तभी तो वो हमारी बॉडी में एनर्जी आती है। तो उस खाने को डाइजेशन का काम करता है लीवर, और लीवर एक internal organs होता है, क्योंकि हम अभी फिलहाल इंटरनल बॉडी human organs की बात कर रहे हैं। सेकेंड, फिफ्थ देखिए, it is like a thick bag in our body. हमारी बॉडी में किस शेप में होता है, थिक बैग की तरह, ठीक है। यानी कि ये तो हो गया हमारा internal organs, बता रहे कि ये है। अब ये फंक्शन क्या करता है, it stores the food we eat for digestion. ये जो भी हम खाते हैं उसको इकट्ठा स्टोर करता है, यानी कि जो भी आपने खाया वो कहाँ जाके इकट्ठा हो रहा है, वो भी तो एक इंटरनल ऑर्गन यूज हो रहा है, जो भी हम खा रहे हैं उसको स्टोर करने का काम करता है। तो वो हमारा होता है स्टोमच, पेट। ये internal organs है और ये जो भी हम खाते हैं पहले वो हमारे स्टोमच में आता है। इसमें जाने के बाद फिर उसको डाइजेशन का उसका वर्क स्टार्ट होता है। उसके लिए कौन सा ऑर्गन हेल्प करता है? लीवर। तो लीवर तभी तो अपना फंक्शन करेगा जब हमारे स्टोमच में कुछ होगा, यानी कि जब हमने कुछ खाया होगा। सिक्स और लास्ट देखिए, these are two in our body just same like a lungs. Lungs भी तो नंबर ऑफ टूज होते हैं, तो ये भी बता रहा है कि ये नंबर ऑफ टू हैं। The remove the waste products from the blood and produce urine. ये नंबर में दो होते हैं और ये क्या फंक्शन करते हैं? जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है, लीवर ने हमारा जो भी हमने खाया वो हमारे स्टोमच में गया, राइट। स्टोमच में जाने के बाद उसका डाइजेशन स्टार्ट हुआ। डाइजेशन के लिए कौन वर्क करता है? लीवर करता है। डाइजेशन हो गया, हमें एनर्जी मिली और डाइजेशन के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट बचा उसको रिमूव करता है। कौन सा organs होता है? जिस ऑर्गन की हम बात कर रहे हैं वो यहाँ पे आएगा। सोच के देखिए, आपने जो भी खाया वो आपके स्टोमच में गया, राइट। उसके बाद अब वो क्या कर रहा है? डाइजेशन का काम कर रहा है। तो पहला काम तो इसने कर दिया अपना, इसने स्टॉक कर लिया हमने जो भी खाया, राइट। स्टॉक करने के बाद अब उस खाने को डाइजेस्ट कर रहा है कौन? लीवर, ठीक है। हमें उससे एनर्जी मिल गई। अब हम उसको एनर्जी मिलने के बाद अब जो वो उसका जो कुछ वेस्ट मटेरियल से वेस्ट प्रोडक्ट बचा, अब उसको बाहर, उसको रिड्यूस करना, कैसे रिड्यूस करेगा, किसकी हेल्प से रिड्यूस करेगा, तो उसके लिए भी तो एक बॉडी organs होता है भाई, तो वो यहाँ पे आएगा। तो वो होता है हमारा kidneys. Kidneys number of two होते हैं, जैसे लीवर हो, वो, वो होते हैं, सॉरी लंग्स होते हैं। लंग्स भी दो होते हैं, पेयर होता है, किडनी का भी पेयर ही होता है। ये क्या काम करता है कि जब खाना हमारे स्टोमच में गया, उसके बाद डाइजेशन होने का काम स्टार्ट हो गया, वो प्रोसेस हमारा शुरू हो गया। प्रोसेस पूरा होने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट, वेस्ट मतलब होता है बेकार, जो भी फिर बेकार प्रोडक्ट बचा उसको वो ब्लड से पहले तो अलग करता है किडनी। पहले उस वेस्ट प्रोडक्ट को ब्लड से वो अलग करेगी, फिर उसको बाहर निकालेगी, मतलब फिर उसको वो बाहर निकालती है। तो उसके लिए वो कि-, किसके थ्रू निकालती है? यूरिन के थ्रू। यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी का जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स होता है वो बाहर निकलता है, तो उसके लिए किडनी हेल्प करती है।
तो किडनी का आपको फंक्शन समझ में आ गया, स्टोमच का आ गया। बेशक मैंने फोर फाइव सिक्स रखा है, लेकिन फंक्शन अगर आप ऐसे ऐसे एक पेयर बनाओगे ना, एक दूसरे से ज्वाइंट करोगे तो आपको इजी लगेगा। पहले स्टोमच में गया, राइट, उसके बाद उसका डाइजेशन स्टार्ट हुआ, लीवर नहीं करा, डाइजेशन के बाद जो वेस्ट, जो बेकार चीज़ें बच गई, उसको किडनी ने यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर निकाल दिया। आया समझ में? चलो, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक को एक दूसरे से मैच बना दिया, ठीक है, लिंक हो जाती है जब कोई चीज़ें तो हमें इजीली समझ में आती हैं। तो ये थे तीन बॉडी ऑर्गन्स, इससे पहले हमने तीन और करे थे, तो टोटल आज हम इस वीडियो में थ्री प्लस थ्री पहले के मिला के हम six human body internal organs discuss कर चुके हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, पसंद आई है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and thank you so much for watching this video. Have a good day.